हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम सौमय है और सौगत है आपका पंद्रा बाई पचास की इस हाउस सिरीज के होस्प्ला नंबर 09 में यहां पर भी मैं आपको बता दूँ यह आपका 750 स्कार फिट में दो मंजिला घर का नक्सा रहने वाला है जहां पर मैंने ग्राउंट फ्लोर के साथ घर का फ्रेंट एलिवेशन डिसकस किया है जिसमें आप देखिए कि आपको चार प्रेड्रूम के साथ कीचन इस्टोर गेस् इस प्रेंट करते हैं सबसे पहले यहां पर मैंने एक डोड दे रखा है जो की 4 फिट चौड़ा है जो इस चार फिट चौड़े गेट से हम लोग अपने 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 ड्रोइंग होल में आते हैं आप इसे केस्टोम भी कह सकते काफी बड़ा एरिया मिल रहा है 14 फिट 4 इ अपनिंग दे रखी है जिससे आगे बढ़ते हैं यहां पर आप देखेंगे कि इस्टेयर केसे जो की यू सेप में है और उपर के लिए जा रहे हैं यह हमारी तीन फिट चौड़ी गैलरी है सबसे पहले बात करें टॉयलेट की टॉयलेट हमारा साथ फिट बाई तीन फिट दे रखा है इसे आप वाश एरिया के ऐसे वाश एरिया भी उज़ कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपने तीन फिट वाइट गैलरी से यहां पर आप बेडरूम देखेंगे जो की 14 फिट चार इंच पै तस फिट का अच्छा खासा बेडरूम मिल रहा है विद प्लस यहां पर इस बेडरूम से अटैच मैंने बैक या शिट आउट एरिया भी दे रखा है यहां पर आप एक श्लाइड दोर लगा के इस बैक आइड को यूज कर सकते हैं तो यह हमारे ग्राउंड फ्लोर का प्लान है अब हम लोग चलते हैं अपनी इस टेयर का यूज कर इस बैक साइड देखें तो यहां पर एक ट्वालेट आपको मिलता जो की साथ फिट बाई तीन फिट आथ इंच है फिर यहां पर एक और बेडरूम आपको मिलेगा जिसका साइज है ग्यारा फिट बैन नौ फिट चार इंच प्लस बेडरूम से मैंने वेटिलेशन के लिए यहां पर OTS भी दे रखा है तीन फिट चोड़ी गैलरी से जैस्टी आगे पढ़ते हैं बैक साइड पी एक बेडरूम मिलेगा जो बेडरूम नंबर 04 है जिसका साइज है 14 फिट चार इंच पै नौ फिट चार इंच यहां पर भी मैंने अटेच आपका ट्विट दे रखा जो कि साथ फिट बै तीन फिट आठ इंच है इस बेडरूम से अटेच आपका बालकनी भी मिल रहा है तो यह आपकी ग्राउंट फ्लोर का प्लान रहा है जिसमें प्रॉपरली सारी चीजे मैंने मिन्सन की हुई है और चलते हैं घर के फ्रेंट एलवेशन पर यानि कि यह हम मैंने किया है फ्रेंट से यहां पर आप रेखेंगे मैंने स्टोन वर्क भी दे रखता है प्लस आपका एलवेशन प्रॉपर विल मेंटेन है बहुत ही बेतरीन है आप लोग बहुत ज्यादा प्यार और सपोर्ट दे रहे हैं ऐसे अपना प्यार बनाया रखिए मिलते हैं न